तो फाइनली दोस्तों रेसलमेनिया backlash आ ही गया। तो आइए देखते हैं कि रेसलमेनिया backlash में कौन कौन जीतेगा, कौन सी टीम किस दूसरी टीम को हराएगी और कौन रेसलमेनिया backlash में अपने बदले को पूरा करके वापस निकलेगा और कौन रेसलमेनिया backlash का विनर बनेगा। तो आइए दोस्तों अब हम देखते हैं कि रेसलमेनिया backlash में क्या क्या होगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कॉडी रोड्स वर्सेस सेथ रॉलिंस के मैच के बारे में। रेसलमेनिया में रिटर्न आने के बाद कॉडी रोड्स ने सेथ रॉलिंस को वन ऑन वन मैच में हरा दिया और ये बात सेथ रॉलिंस से बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं हुई, इसलिए सेथ रॉलिंस ने कॉडी रोड्स को एक और मैच के लिए चैलेंज किया, ये कहते हुए कि वो रेसलमेनिया में कॉडी रोड्स के लिए तैयार नहीं थे, इसलिए कॉडी रोड्स ने सेथ रॉलिंस को हरा दिया। लेकिन अब वो रेसलमेनिया backlash में कॉडी रोड्स के लिए बिल्कुल तैयार है। कॉडी रोड्स भी सेथ रॉलिंस के इस चैलेंज के लिए मान गए और अब फाइनली रेसलमेनिया backlash में हो रहा है कॉडी रोड्स वर्सेस सेथ रॉलिंस का वन ऑन वन मैच। इस मैच में सबसे ज्यादा चांसेस यही है कि कॉडी रोड्स एक बार फिर से सेथ रॉलिंस को हरा देंगे, क्योंकि कॉडी रोड्स को अभी जाना है टाइटल पिक्चर में और कॉडी रोड्स बहुत जल्दी रोमन रेंस को टाइटल के लिए चैलेंज कर सकते हैं, तो इसलिए अब कॉडी रोड्स सेथ रॉलिंस को हरा के इस मैच के विनर बनेंगे। अब नेक्स्ट मैच के बारे में बात करते हैं जो कि एज वर्सेस एजे स्टाइल का मैच। ये भी रेसलमेनिया का रीमैच है। एज और एजे स्टाइल के मैच में एज ने रेसलमेनिया में एजे स्टाइल को हरा दिया और उसके बाद एज ने हील टर्न कर लिया और अब फाइनली रेसलमेनिया backlash में इन दोनों का मैच हो रहा है। इस मैच में मुझे ऐसा लगता है कि एजे स्टाइल की मदद करने के लिए वहां पर फिन बैलर आ जाएंगे और फिन बैलर की मदद पाके एजे स्टाइल एज को इस मैच में हरा सकते हैं। अब आइए दोस्तों बात करते हैं स्मैकडाउन वुमेन्स टाइटल के बारे में जो कि हो रहा है रोंडा रोजी वर्सेस शार्लेट के बीच में। ये मैच कोई मामूली मैच नहीं, ये मैच है I quit match, यानी कि इस मैच में आप तभी जीत सकते हैं अगर आपका ओपोनेंट इस मैच के लिए I quit बोल दे। ये भी रेसलमेनिया का रीमैच है। रेसलमेनिया में तो शार्लेट ने अपने टाइटल को बचा लिया, लेकिन अब रेसलमेनिया backlash में इन दोनों का मैच हो रहा है और इस मैच में सबसे ज्यादा चांसेस यही है कि रोंडा रोजी शार्लेट को हरा देंगी और रोंडा रोजी बनेगी न्यू स्मैकडाउन वुमेन चैंपियन, क्योंकि रोंडा रोजी के रिटर्न आने के बाद wwe ने रोंडा रोजी को रेसलमेनिया में हरवा दिया और अब रोंडा रोजी शार्लेट के साथ दोबारा मैच कर रही है और wwe रोंडा रोजी के मुंह से I quit तो निकलवाएगा नहीं, तो इसलिए इस मैच में सबसे ज्यादा चांसेस यही है कि रोंडा रोजी शार्लेट को हरा देंगे और इस मैच के विनर और न्यू स्मैकडाउन वुमेन चैंपियन बन जाएंगी। अब आइए दोस्तों बात करते हैं बॉबी लैशली वर्सेस ओमास के मैच के बारे में। ये मैच भी रेसलमेनिया का रीमैच ही है। बॉबी लैशली ने ओमास को रेसलमेनिया में हरा दिया और उसके बाद ओमास ने रॉ में आके बॉबी लैशली को चैलेंज किया, लेकिन हमें ट्विस्ट ये देखने के लिए मिला कि ओमास के साथ आ गए एमवीपी और एमवीपी ने बॉबी लैशली को धोखा दे दिया और अब फाइनली रेसलमेनिया backlash में इन दोनों का मैच हो रहा है। इस मैच में मुझे ऐसा लगता है कि ओमास एमवीपी की मदद से बॉबी लैशली को हरा के इस मैच के विनर बनेंगे। तो आइए दोस्तों अब रेसलमेनिया backlash के मेन इवेंट के बारे में बात करते हैं जो कि है six man tag team match, जहां पर एक तरफ है the blood line और दूसरी तरफ है Drew McIntyre और RK-Bro. और आइए अब मैं आपको बताता हूं कि इस मैच में कौन जीतेगा, the blood line या Drew McIntyre और RK-Bro.
जब से इन छह का मैच फिक्स हुआ है तब से Drew McIntyre और RK-Bro the Bloodline के ऊपर भारी पड़ती हुई नजर आ रहे हैं। यहाँ तक कि आखिरी रॉ और स्मैकडाउन में भी Drew McIntyre और RK-Bro the Bloodline के ऊपर भारी पड़ती हुई नजर आ रही थी। तो इसलिए मुझे ऐसा लगता है कि रेसलमेनिया backlash में the bloodline Drew McIntyre और RK-Bro को हरा के अपना बदला जरूर लेगी। तो दोस्तों आप लोग कमेंट में जरूर बताइए कि आप लोग किसके साथ है, the blood line के साथ है या आप लोग Drew McIntyre और RK-Bro के साथ है। और कमेंट में ये भी जरूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो अभी के लिए बस इतना ही। Thank you and good bye.